जेटले सी की अभियारती हो, सभी से निवेदन कर्चा चाता हूँ, कि तुम लोग जिंदा लास हो, अगर अपने अधिकारों के लड़े नहीं, अगर अपनी अधिकारों के नहीं लड़े, तो मुर्दा हो, मुर्दा, लड़ो, इस सरकार के खिलाफ लड़ो, अगर तुम्हा अन्सारी जी एक आइटम गर्ल है उनको हम लोग आइटम गर्ल मानते हैं वो कहां कब नाचने लगेंगे कहां किस तरह से डांस करने लगेंगे हम लोगों को उनके बात पर जरासा भी नहीं है लेकिन दुर्भागे कल रात में पुलीस की परवरता सरकार के इसारे पर हुआ है कहीं दूसरे अस्थान पर यहां से 20-25 किलोमीटर ले जाकर के उनको एक कमरे में कहीं नौजवान लगेंगेंगे को रखने का काम किया और यातना देने का काम किया है हो सकता है हमारे बच्चों का अफरन कर लिया आ गया हो, हो सकता है उनके साथ कोई दुरघट ना घट जाए जैस सिरीराम हमारे आस्था के केंडर बिंदू है वह भी बोलेंगे, जैजहारकंड भी बोलेंगे और जोहार भी बोलेंगे अपनी लंबित मांग को लेकर मुराबादी मैदान में डेटे जैपेसी अव्यारतियों को गत देर रात जीला प्रसासन के द्वरा गिरपतार किये जाने की सूचना पर मुराबादी मैदान पहुंच राजिशवा सांसद सह जारकंड भाजपा की प्रदेस अध्यक्ष धीपक प्रकास और भाजपा बिधायक भानुपताब साही ने सरकार को सिर्फ लोक लुबावने गोचनाय करने वाली सरकार बताया आपको बता दें जे प्यासी में होई गरबडियों को लेकर पिछले कई दिनों से छात्र मुराबादी मैदान में अंदोलन कर रहे हैं जे बिल्कुल आपने से सुना चुकि कहीं ऐसा तो नहीं अभी सदन चल रहा है ऐसे में बिरोधियों के हाथ कोई मुद्दा ना लगे इसलिए जीला प्रसासन ने गतरात अभियार्तियों को गिरापतार करने का कदम उठाया है ऐसे कई गंभीर आरोब भाजपा के नेताओं ने सरकार के उपर लगाया जिब बिल्कुल आपने से सुना मुराबादी मैदान पहुचे भाजपा के कई नेताओं ने और क्या कहा तो वहीं भाजपा बिधायक भानू परतापसाही ने कॉंग्रेस बिधायक इर्फान आंसा पर लगाया गंभीर आरोब और उनको लेकर चुटकी भी ली भाजपा के नेताओं ने और जेपी एस्सी के अभ्यार्थियों ने स्याम में कैंडल मार्च निकाला अलबर्टे का चौक तक आए सुनते हैं किसने क्या कहा हमारा सेशन चल रहा था मैं दिल्ली से लोटा हूँ दिल्ली से लोटा हूँ मेरा सेशन चल रहा है और पूरी पाटी इनके साथ है इनके हर संगर्स के साथ है और पूरे पाटी के कारकरताओं का नेतिक समर्थन इनके साथ है हमारे बिदायकल बिदान समाम इन सारे बिश्यों को रखने का काम किया था हमारे बिदायकों पर भानुजी पर लाठी बरपरता के साथ चलाने का काम किया कई पर मुकदमे दर्ज करने का काम किया ये लोग तंत्र में ये लोग तंत्र किया था कौन क्या बोल रहा है यह नहीं यानते यह बात सच है कि 57 बच्चों का उन्हें स्वेम सुविकार की आगलवड़ी है नियामावली को सितिल करने का अधिकार जेपीची को नहीं है जेपीची के जो नियामावली बनी है सेक्षन 30 उसमें उलेक है कि जो भी बच्चा पीटी का एक्जामनेशन देगा उसका एंसर बुक ओ एम आर डाउनलोड होगा आज दिर क्यों कर रही है इसलिए पूरी गलवड़ी है और गलवड़ी है तो पिर CBI की जाच हो और परिच्चा पीटी की परिच्चा रद्ध हो आप 144 लगा चाहिए 146 लगा है सरकार डरी हुई है Sum fish गांधी जी के चर्णो में नियाह मांग रहा है अंसा सत्य अंसा के पुजारी गांधी जी थे करे 144 वहां नहीं है क्या पूरे अगर पूरे अगर पूरे महानगर में 144 है तो हर्मू में भी 144 होना चाहिए स्वराइब वहन में 144 होना चाहिए समय का इंतिजार कीजिए पूरा समाज इसके साथ खड़ा है देखिए ये घटना जो है काफी दुरभागपूर्ण है हमारे प्रदेश अध्याग जी आजश्वम चल करके हाँ है और जैसे ही सुचना हम लोगों को मिली कि इस तरह से युवाओं के साथ छात्रों के साथ किया जा रहा है लगातार हम लोगों ने ट्वीट भी किया लगातार पुलिस प्रसासन को भी खबर किया मैंने मुक्सचीव को भी फोन किया और मैंने जितना हो सका हम लोगों ने प्रेसर बनाने का काम किया इस सरकार पर मैंने मुक्सचीव जी को कहा कि इस तरह से हमारे छात्रों को रात में उठा लिया गया जो गांधिवादी तरीके से धारना पर बैठे हुए थे यह अन्याय हो रहा है जारखन प्रदेश में आपको देखना चाहिए और आने वाला समय में आप लोगों का ये जो सरकार है काली अक्षरों में नाम लिखा जाए उसके बाद अभी कुछ छात्रों को छोड़ा गया है अभी कुछ छात्र अभी भी ट्रेसलेस है कुछ संगठन के लोग अभी ट्रेसलेस है उनके परिवार को भी चिंता हो रही है देखिए इरफान अंसारी जी को कितना गंभिरता से आप लोग लेते हैं मुझे नहीं पता है लेकिन इरफान अंसारी जी एक आइटम गरल है उनको हम लोग आइटम गरल मानते हैं वो कहां कब नाचने लगेंगे कहां किस तरह से डांस करने लगेंगे हम लोगों को उनके बा प्रतिमा के नीचे बैठे हुए थे वहां से रात के एक बजे उठाना क्या गुना था उनका आप सुभा उटन को भेज देते नोटिस भेज देते 144 लगा करके उनको बोल देते आप यहां नहीं करो आप दूसरे जगह जा कर धना अस्तर पर करते उनको क्या जरूत पर उठाने का कौन सा ऐसा क्राइम किया उन्होंने बताना चाहिए सरकार को आपको याद होगा कि पहले भी यह उठा करके आपको बहुत सारे चातरों को ले जा करके बंद कर दिये थे हमारे निता प्रतिपक्ष आदर निये बावुलाल मारांडी जी हमारे प्रदेश अद्यक्ष गए हमारे पाटी के निता गए तब उन लोगों को छोड़ा गया तो यह हर समय दमन की जो राजनी था यह चलने वाली अब जारकंड में नहीं है इसकी मुतोर जबाब हम लोग देने हैं हम लोग तो खुल के हैं यहां है सदन में है जब चाहे तब गिरफतार कर ले हमने कोई चोरी किया क्या हमने कोई टकैती किया क्या हम तो छात्रों के साथ लड़ रहे थे लड़ेंगे उनको भी जल डालोगे हमको भी जल डालो हम लोग तो हक अधिकार के लड़ाई लड़ पद, पावर और पैसा से आप अगर पदाधिकारी बनाओगे जहारखन में तो यह जहारखन लूटखन में बदल जाएगा इसलिए हम लोग इसका विरोध कर रहे हैं भाजपा इसका नहतिक समर्थन कर रही है और आगे भी हम लोग करें पैसी के विरोध में हम तमान छात्रों को अपना जो है की डर के अपना आवाज से घबरा के हम लोग को आधी रातरी में सोने के दरान उठाया गया और हमारा चपल जुत्ता इधर उधर सब को फेद दिया परसासन के दोरा टॉर्चर किया गया जब हम इस आंदोलन को मुकाम सब पहुचाने के लिए किसान आंदोलन के तर्थ पर 24 घंटा बने रहने के लिए चात्रों से दो रूपिया पांच रूपिया दस रूपिया चंदाई खटा करके धरना अस्तल में जब खाना बनाने लगे वही सोने लगे जगने लगे 24 घंटा समय देने लगे और चार तरफ ज़रकन के तमाब जात्रा आने लगे इसका तबाव को देखते हुए जब से पहले तो मैं ये काना चारा हूँ कि कल जो हम लोगे साथ घटना घटा वो बहुत निंदनी घटना है ज़रकन सरकार के लिए बहुत बेसरम की बात है कैसा निरलज सरकार की जिस जपीएसी ने सुईकार किया है अपना गलती अगर से जपीएसी सही है तो ओमर जारी क्यों नहीं कर रहा है अगर सरकार सही है तो जब भी असी वर जाज कमिटी क्यों नहीं बटा रहा है और ये बात हम का रहे हैं और तो हमारे बात नहीं सुना जा रहा है अगर अपने अधिकारों के नहीं लड़े तो मुर्दा हो मुर्दा लड़ो इस सरकार के खिलाफ लड़ो अगर तुम्हारा बाप भी तुम्हारा अधिकार देने से रोकता है तो तुम अपने बाप के खिलाफ भी लड़ो ये सरकार किया चीज है हमने सरकार बनाई है इस सरकार को हम सिर्फ उंगलियों से भोट देने के लिए नहीं उससे चोट करने के लिए भी है का हमें कलम चलानी आती है तो हम बंदुक चलाना भी सीख लेंगे हम सरकार से निवेदन करते हैं कि हम वंदे मातरम बोलना चाहते हैं अगर सरकार ये ताना सहा सरकार हमें लाल सलाम बोलने पर मजबूर ना करें अगर हम लाल सलाम बोले तो दामदर की नदिया लाल लाल हो जाएंगी सुवन रेखा चिक चिक कर कहेगी कि तुमने ये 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 बुद्धु भगत की धरती ह ये बिनुत बहारी मातों की धरती है जिसने कहा था पढ़ो और लड़ो पढ़ोगे तभी लड़ोगे तोखी ये तुम्हें ताना सा सरकार चाहती है कि तुम मुर्ख बनके रहो ताकि ये पूरे जीवनकाल तक सत्ता का सुख भोग सके इसलिए सभी अभियार्थियों से कहते हों कि पढ़ो और लड़ो मतलब सुभा पढ़ो और साम लड़ो लेकिन लड़ो मुझे लगता है कि आपने अभी तक खाना भी नहीं खाया है नहीं नहीं खाया हूं कब खाया हूं मैं बता रहा हूं आठ बजे मैं चार रोटी रुखी सुखी रोटी खाया हूं उसका भी में और हमारी अपनी स्वाभिमान को हमारी यात्मा को कचोटा गया है इस सरकार दुवारा हैं पानि क्यों नहीं दी जा रही है तो ये वह भी देने के लिए त्यार नहीं है बताइए इतनी ताना साह सरकार कैसे हो सकती है इतनी ताना सरकार तो गोरे अंगरेज भी नहीं थे जबकि हम गांधिवादी तरीके से अंदोलन कर रहे थे अमिटकर वादी तरीके से अंदोलन कर रहे थे जपीएसी के वियरती है हाँ, मैं भी जपीएसी के अंदोलन अदिकरी हो ऐसी कोई संसला होती है क्या आप जितनी भी सिविल सर्विस का एक्जाम हो रहे हैं बीपीसी का और फिर जितने भी स्टेट्स का हैं आप देख लिजिए इतनी कोशन कहां गलतियां होती हैं ये इसमें सिर्फ घुसाने की साजिस होती हैं तो आज की खबर में बस इतना ही बने रहें सेमपी न्यूज के साथ अपना ख्याल रखें क्योंकि आप से हम आप हैं हमारी ताकत लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे फेस्बुक पेस को फॉलो और लाइक जरूर करें तो वहीं विश्टुत खबरों के लिए हमारे योटूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद